गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले कक्षा 10 की गणित की एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर की प्रश्नावली 12.2 का प्यारे बच्चों। और क्लास को स्टार्ट करने से पहले जितने प्यारे बच्चे नए आए होंगे चैनल पे, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। साथ में वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों। चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। यदि आपने पिछला वाला अध्याय देखा होगा तो आज की सेशन में, आज के क्लास में आने वाले सभी सवाल आपके एकदम समझ में नहीं, एकदम मक्खन वाले सवाल जैसा लगेंगे। तो आपको स्क्रीन पे सबसे पहला सवाल दिखाई पड़ रहा होगा प्यारे बच्चों, आप वहां से देखिएगा, फिर हम भी पहुंच रहे हैं तो हम भी देखते हैं आखिर क्या कह रहा है। सबसे पहला सवाल कहा है, 6 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और जिसका कोण जो है वो 60 अंश है प्यारे बच्चों। तो मैंने त्रिज्यखंड का भी फार्मूला बताया था इससे पहले वाले ही वीडियो में, और त्रिज्यखंड के बारे में भी बताया था। यदि आप नहीं देखे हैं तो वो वीडियो जाके तुरंत देखिए प्यारे बच्चों, तब आइएगा इसकी क्लास में। अब सबसे पहला सवाल स्क्रीन पे आपके दिखाई पड़ रहा है, क्या कह रहा है भैया, 6 सेंटीमीटर का कोई त्रिज्यखंड है ना, तो त्रिज्यखंड यानी आर की वैल्यू 6 सेंटीमीटर दे दिया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि यार सर जी चित्रवा बना देते तो बढ़िया से मजा आ जाता है। अभी आपके आगे प्रश्न में आएगा चित्र तो वहां समझ में आ जाएगा ना। अब थीटा कितना है प्यारे बच्चों, तीन सौ, सॉरी साठ डिग्री है ना। फिर कह रहा है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों हम त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो हम जानते हैं फार्मूला क्या होता है। भैया गुरुजी ने पहले ही बता दिया है आपको, ऐसा नहीं है कि आज नया बता रहे हैं। त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल तो बताइए क्या होता है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला, थीटा बटे 360 गुने पाई आर स्क्वायर। वो बोले हैं कि पाई का मान आप तब तक बाईस बटे सात लेंगे जब तक सवाल में खुद ना कहे, ठीक। तो ध्यान से देखिए, थीटा का मान कितना है भाई, 60 है, बटे कितना है 360 गुने पाई है, तो पाई का मान भैया बाईस बटे सात होता ही है। आर, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, छह गुने छह है ना। अब ध्यान से देखिए, जीरो से जीरो की विदाई हो गई, छह के छह, छह छह के छत्तीस, और ये छह से छह कैंसिल हो गए, तो बाईस का गुना छह से करना है, बाईस गुने छह बटे सात, तो बाईस छक्के कितने आ जाता है प्यारे बच्चों, एक सौ बत्तीस बटे सात सेमी वर्ग। तो पहले सवाल का जवाब आपका ये आया प्यारे बच्चों, जो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल है वो एक सौ बत्तीस बटे सात सेमी वर्ग आ गया। अब हम बात करेंगे प्रश्न नंबर 2 की। प्रश्न नंबर 2 भी आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। वो क्या कर रहा है कि एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है। क्या करा प्यारे बच्चों, एक वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सेकंड नंबर प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, मान लेते हैं कि ये कोई वृत्त रहा होगा। अब इस वृत्त का चतुर्थांश का मतलब होता है प्यारे बच्चों वृत्त के चार भाग में से किसी एक भाग का। तो ध्यान से देखना प्यारे बच्चों, ये हो गए। तो किसी एक भाग, ये कोई भी एक भाग जो है क्या कहलाता है, चतुर्थांश कहलाता है प्यारे बच्चों। कोई भी एक भाग हो जाए वो आपका चतुर्थांश कहलाता है। तो बोला भाई आप चतुर्थांश का आप क्या ज्ञात करो, एरिया ज्ञात करो। तो चतुर्थांश का एरिया ज्ञात करने के लिए बताओ, पूरे वृत्त का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. अब इसमें चार का भाग देंगे तब किसी एक भाग का निकल के आएगा, तो बटे क्या कर देंगे चार, यानी चतुर्थांश का क्षेत्रफल होता है एक बटे चार पाई आर स्क्वायर. तो चलिए, और इस वृत्त की जो परिधि दी गई है, परिधि दी गई थी कितनी प्यारे बच्चों, 22 सेंटीमीटर। कितना दिया गया था, ध्यान नहीं दिए। तो परिधि प्यारे बच्चों 22 है, कितना है, 22 सेंटीमीटर है। परिधि कितनी है, 22 सेंटीमीटर ना। तो ध्यान से देखना, परिधि हम लिखते हैं टू पाई आर बराबर 22 ना। इनको हम इधर लेके चले जाएं तो आर बराबर आ जाएगा बाईस बटे टू पाई, ठीक, रखे रहो काम देंगे। ये आर का मान आया है। अब चतुर्थांश का क्षेत्रफल निकालना है, तो प्यारे बच्चों चतुर्थांश का क्षेत्रफल मैंने बताया क्या होता है, तो वही रख देते हैं। तो चतुर्थांश का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे चार पाई आर स्क्वायर. चलिए एक बटे चार पाई गुणे आर, तो आर के स्थान पे क्या है प्यारे बच्चों, बाईस बटे दो पाई का स्क्वायर है, तो एक बार और गुना कर दो, बाईस बटे दो पाई, समझे आप। अब देखिए ये पाई से एक पाई कैंसिल हो जाएगा प्यारे बच्चों ना। अब ध्यान से दो ग्रह में बाईस हो जाएगा और दो ग्रह में बाईस हो जाएगा ना। अब क्या बचा, ग्यारह गुणे ग्यारह बचा है ना, और नीचे चार गुणे पाई, तो पाई का मान बाईस बटे सात, ठीक, तो ये सात ऊपर पहुंच जाएगा, तो ग्यारह एक के ग्यारह दूनी बाईस, ठीक। ध्यान से देखिए, तो सात ऊपर पहुंचा तो ग्यारह गुणे सात और चार दूनी आठ, तो सतहत्तर बटे आठ सेमी वर्ग आएगा। इस आपके प्रश्न नंबर दो का जवाब। जो चतुर्थांश का क्षेत्रफल पूछ रहा था वो सतहत्तर बटे आठ सेमी वर्ग आता है। इस प्रकार आपका पहला और दूसरा दोनों सवाल कंप्लीट होते हैं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर तीन और चार की। गाइज आपके स्क्रीन पे प्रश्न नंबर तीन दिखाई पड़ रहा है। एक घड़ी के मिनट की सुई की लंबाई चौदह सेंटीमीटर है। घड़ी के मिनट की सुई, तो प्यारे बच्चों ये कोई अगर आपकी घड़ी हो जाती है और हम केवल मिनट की सुई की बात करेंगे, बारह हो गया, फिर उसके बाद ये छह हो जाए, ये तीन हो जाए और ये क्या हो जाए, नौ हो जाए, ठीक। ये आपका एक हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा, ये आपका चार हो जाएगा, ये आपका पांच हो जाएगा, ये आपका सात हो जाए, ये आपका आठ हो जाए, ये आपका दस और ये ग्यारह। जो मिनट की सुई होती है वो किसी भी पांच मिनट के समय के अंतराल, मतलब एक बार एक पर थी और वो दूसरी बार दो पे पहुंच गई प्यारे बच्चों। तो ये जो इतना एंगल बनता है, ये एंगल हमको चाहिए सबसे पहले। और पांच मिनट में घड़ी के मिनट वाली सुई द्वारा पांच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात करना है। और इस घड़ी के सुई की लंबाई चौदह सेंटीमीटर है। कितना है प्यारे बच्चों? चौदह सेंटीमीटर है। यही प्रश्न आपसे पूछ रहा है। तो घड़ी के सुई की जो लंबाई है वो त्रिज्या का काम करने लगेगा प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखें ना, मिनट मिनट वाली सुई की लंबाई, मिनट वाली सुई की लंबाई कितना है प्यारे बच्चों? सुई की जो लंबाई है वो चौदह सेंटीमीटर है। कितना है? चौदह सेंटीमीटर है। ध्यान से देखना। अब जो थीटा है प्यारे बच्चों वही चाहिए हमको, केवल वही चाहिए। तो हम आराम से क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे? पांच मिनट में, पांच मिनट में सुई के द्वारा, सुई के द्वारा अंतरित कोण, कौन सा प्यारे बच्चों? अंतरित कोण। तो अंतरित कोण जिसे हम क्या कहते हैं? थीटा। चलिए ध्यान से देखिए, अगर मैं कहता पूर्ण रूप से घड़ी की सुई ये घूमती, एक चक्कर घूमता तो 360 डिग्री का कोण बनता, क्योंकि एक चक्कर में लगा बना कोण 360 होता है। भाई केवल केवल ये कितना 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 किया है, या हम कह दे कि 360 पूरा होता है और 360 में 12 लोग हैं, पूरे 12 हैं, तो हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों 360 बटे क्या कर दें 12, तो हम पांच मिनट में सुई के द्वारा अंतरित कोण निकाल लेंगे, क्योंकि टोटल 360 है, तो 360 में 12 लोग, तो 12 में इस भाग दे देंगे तो इस भाग का एंगल मिल जाएगा। तो बारह तिहाई छत्तीस आगे जीरो, तो थीटा का मान आ गया 30 डिग्री। अब हम आराम से ज्ञात कर सकते हैं। तो लिखेंगे, क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों? पांच मिनट में सुई के द्वारा, सुई के द्वारा रचित क्षेत्रफल, रचित क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल का फार्मूला क्या आता है? थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर. चलिए थीटा का मान तीस है, ये तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान प्यारे बच्चों, आर का मान है चौदह गुणे चौदह। क्यों स्क्वायर किए? क्योंकि आर का वर्ग है। ये जीरो से जीरो कट गया, तीन एक के तीन और बारह तिहाई छत्तीस, ठीक, ये कट गए।
छह दूनी बारह, ग्यारह दूनी बाईस, सात दूनी चौदह, ठीक प्यारे बच्चों, दो एक के दो, दो तिहाई छह, तो मिला जुला के ऊपर बच्चा ग्यारह गुणे चौदह और बटे तीन, तो गुणा करेंगे तो एक सौ चौवन बटे तीन सेमी वर्ग। तो पांच मिनट में, पांच मिनट में मिनट की सुई द्वारा जो क्षेत्रफल था वो एक सौ चौवन बटे तीन सेमी वर्ग आ जाता है। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका तीसरा नंबर प्रश्न भी कंप्लीट होता है। अब हम बातें करेंगे प्रश्न नंबर चार की। तो गाइस आपके स्क्रीन पे प्रश्न नंबर चार दिखाई पड़ रहा होगा। क्या कर रहा है ध्यान से देखिएगा। दस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की जीवा केंद्र पर समकोण अंतरित करती है, तो निम्नलिखित का क्षेत्रफल ज्ञात करना प्यारे बच्चों। सबसे पहला है संगत लघु वृत्तखंड का और दूसरा है संगत त्रिज्यखंड का। तो क्या करा एक बार फिर से, दस सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई वृत्त है जिसकी जीवा केंद्र पर समकोण अंतरित करता है, मतलब प्यारे बच्चों थीटा का मान जो है वो नब्बे दिया है। आगे क्या करा, त्रिज्या कितनी है, दस सेंटीमीटर है, कितना है, दस सेंटीमीटर है। निम्नलिखित का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। सबसे पहला इसमें ज्ञात करने के लिए बोल रहा है कि संगत, क्या प्यारे बच्चों, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए बोल रहा है आपसे। और सेकंड पोर्शन में आपसे क्या पूछा है, सेकंड पोर्शन आपका क्या है प्यारे बच्चों, सेकंड पोर्शन है संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। किसका, संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल पूछा है। तो चलिए ध्यान से देखते हैं कि आखिर इन सबका क्षेत्रफल कैसे निकलेगा। तो ध्यान से देखना बच्चों, जब हमने बात किया था कि सबसे पहला करा है लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो संगत लघु वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल का फॉर्मूला हमने आपको बताया था वो क्या था, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा था। तो यही फॉर्मूले का हम लोग मदद लेंगे। क्या करा प्यारे बच्चों, संगत लघु, ध्यान से देखिएगा, तो संगत, ये फर्स्ट पोर्शन, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो संगत लघु वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, होता है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा। मैंने ये फार्मूला आपको पहले ही बता दिया है। अब देखिए दोनों में कॉमन कुछ है प्यारे बच्चों, आर स्क्वायर क्या है, कॉमन है, तो क्या बचेगा, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई माइनस एक बटे दो साइन थीटा। आइए अब वैल्यू रखते हैं केवल, देखिए ये आर का मान, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, दस गुणे दस है, थीटा का मान नब्बे है बटे तीन सौ साठ गुणे पाई का मान बाईस बटे सात माइनस एक बटे दो साइन थीटा यानी साइन नब्बे अंश, साइन नब्बे अंश का मान क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा ना, तो साइन नब्बे अंश का मान एक होता है प्यारे बच्चों, दस दहम्मा सौ हो जाएगा, नब्बे चौके तीन सौ साठ तो एक बटे चार गुणे बाईस बटे सात माइनस एक बटे दो, क्योंकि साइन नब्बे अंश का मान एक होता है, रख दीजिए। अब देखिए तो का कैंसिल करना चाहे तो कैंसिल कर दीजिए। देखिए दो दूनी चार हो जाएंगे और ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा, ठीक। तो ग्यारह एक के ग्यारह, तो आ गए कितने आ गए प्यारे बच्चों ग्यारह, सात दूनी चौदह और माइनस एक बटे दो आ गए, ठीक। तो आप एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा आप जानते होंगे, चौदह दून चौदह दूना अट्ठाईस कर देते हैं, ठीक। तो कितना हो जाएगा चौदह दूना अट्ठाईस, ठीक। तो दो बार जाएगा, दो ग्यारह का गुणा दो कर देंगे बाईस आ जाएगा, और यहाँ चौदह का गुणा एक से कर देते ये चौदह आ जाएगा ना। अब बाईस में से चौदह घटा दीजिए तो सौ गुणे अट्ठा, बाईस में से चौदह घटाएंगे तो आठ आएगा, कितना आएगा प्यारे बच्चों आठ, और बटे यहाँ कितना आएगा अट्ठाईस। तो कैंसिल करते हैं, ध्यान से देखिएगा। अब जैसे हमने कहा अगर चार से भाग दें तो पच्चीस चौका सौ होता है, चार सते अट्ठाईस होता है ना, चार से भाग देंगे तो पच्चीस आएगा और यहाँ सात आएगा। अब आपके पास ऐसा कोई चीज नहीं जो कैंसिल हो, तो पच्चीस का गुणा आठ से कर देते हैं तो पच्चीस अट्ठे दो सौ हो जाएंगे प्यारे बच्चों, पच्चीस अट्ठे कितना हो जाएगा दो सौ, तो दो सौ बटे कितना आ जाएगा सात सेमी। ये आपका संगत लघु वृत्त खंड का क्षेत्रफल आया। अब इसी में पूछ रहा था कि संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो उससे पहले प्यारे बच्चों आप चाहो तो इसका आंसर आप मैच करा सकते हैं, या तो मैं कहूं कि इसको कैलकुलेटर से भाग दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं प्यारे बच्चों, कैलकुलेटर से भाग देने के बाद आपको क्या मिलेगा वो ध्यान से देखिएगा, अट्ठाईस दशमलव पांच सेमी वर्ग आया, ठीक। ये आपका फर्स्ट भाग है। सेकंड भाग क्या पूछ रहा है प्यारे बच्चों कि संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। किसका ज्ञात करना है प्यारे बच्चों, संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना। तो मैंने आपको संगत त्रिज्यखंड का भी क्षेत्रफल का फॉर्मूला बताया था प्यारे बच्चों, वो क्या होता है, तो संगत त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है वृत्त का क्षेत्रफल माइनस लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो आइए हम ज्ञात कर लेते हैं, सेकंड पोर्शन की बात कर लेते हैं। तो सेकंड पोर्शन क्या करा, संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो संगत त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल और माइनस क्या हो जाएगा ये चीज जो आपने निकाला है अट्ठाईस दशमलव पांच। अब देखिए वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर माइनस अट्ठाईस दशमलव पांच, पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों दस गुणे दस, माइनस अट्ठाईस दशमलव पांच। ठीक, अब आप चाहो तो दस दहमा सौ गुणे कितना हो जाएगा, बाईस सौ बटे सात माइनस अट्ठाईस दशमलव पांच, भाग दे दीजिए। तो बाईस सौ में सात का जब आप भाग दे देंगे तो सात तिरिक कितना हो जाएगा, इक्कीस होगा, एक बचेगा, आगे दो तो सात एक के सात, फिर तीन बचेगा प्यारे बच्चों, सात चौके अट्ठाईस, फिर दो बचेगा, मतलब सात दूनी चौदह, मतलब तीन सौ चौदह दशमलव दो आएगा माइनस अट्ठाईस दशमलव पांच। घटा देंगे प्यारे बच्चों तो घटाने के बाद जो आपका आंसर प्राप्त होगा वो आपका आएगा दो सौ पचासी दशमलव पांच लगभग। कितना आएगा, दो सौ पचासी दशमलव तीन या पांच जो भी आए लगभग, तो तीन सेमी वर्ग। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका ये आंसर जो होता है कंप्लीट होता है। ये आपका सेकंड पोर्शन था इसका, ये आपका फर्स्ट पोर्शन था। केवल आपको फार्मूले पे ध्यान देना है कि संगत लघुवृत्तखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है pi r square but pi r square theta बटे तीन सौ साठ, फिर साथ में क्या कहता है एक बटे दो आर का वर्ग साइन थीटा, ये होता है प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर चार पांच का। प्यारे बच्चों पांचवा नंबर प्रश्न क्या कर रहा है वो आपके स्क्रीन पे दिखाई पड़ रहा होगा। सबसे पहला कह रहा कि 21 सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई एक वृत्त है, मतलब प्यारे बच्चों आर की वैल्यू 21 सेंटीमीटर दिया है। आगे क्या कर रहा है, आगे कर रहा है कि भाई केंद्र पर ये 60 अंश का कोण अंतरित करता है, थीटा की वैल्यू 60 अंश है। ठीक, तो ज्ञात कीजिए सबसे पहला चाप की लंबाई। क्या प्यारे बच्चों पहला पूछा है चाप की लंबाई। देखिए मैंने ये भी फार्मूला आपको पहले ही बताया, वीडियो में शुरुआत में ही चाप की लंबाई का फार्मूला बताया था। फिर कह रहा है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। किसका ज्ञात कीजिए प्यारे बच्चों, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। इसके लिए भी व्यंजक मैंने बताया। थर्ड नंबर, थर्ड नंबर क्या करा प्यारे बच्चों, संगत लघु, यही कहा ना, संगत जीवा द्वारा बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल, संगत जीवा द्वारा बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल। बिल्कुल आसान सवाल है, संगत जीवा द्वारा बने बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले प्यारे बच्चों आपको फर्स्ट नंबर कहा है, तो फर्स्ट नंबर के लिए हमारे पास जब चाप की लंबाई का फार्मूला आता है तो चाप की लंबाई के लिए क्या लगता है, त्रिज्यखंड द्वारा कटे चाप की जो लंबाई का फार्मूला होता है वो हमने पहले वीडियो में बताया था, थीटा बटे तीन सौ साठ गुने टू पाई आर. चलिए थीटा का मान कितना है, साठ है बटे तीन सौ साठ गुणे टू पाई का मान बाईस बटे सात, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, इक्कीस गुणे इक्कीस है, एक बार एक बार, ठीक। अब देखिए सात इक्कीस सात तरीक इक्कीस हो गए ना, अब साठ के साठ छक्के तीन सौ साठ हो गए, तीन एक के तीन, तीन दूनी छह, दो से दो कैंसिल, कितने आगे प्यारे बच्चों, जो चाप की लंबाई होगी वो 22 सेंटीमीटर आएगा। ये फर्स्ट पोर्शन हो गया। फिर सेकेंड पोर्शन आपसे क्या करा, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का भी फार्मूला आप लोग जानते होंगे, क्या होता है प्यारे बच्चों, त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर। चलिए थीटा का मान कितना है, साठ है, बटे तीन सौ साठ गुने पाई, पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर कितना है भाई, इक्कीस है, वर्ग है तो दो बार हम लिखेंगे, ठीक, ध्यान से, साठ के साठ छक्के तीन सौ साठ हो गए, सात तिरिक इक्कीस, तीन दूनी छह, ठीक, दो ग्यारह में बाईस, ठीक प्यारे बच्चों, तो ग्यारह गुणे इक्कीस कर देते हैं, आंसर मिल जाएगा। तो ग्यारह गुणे इक्कीस करेंगे तो ग्यारह के ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस एक तेईस, तो दो सौ इकतीस सेमी वर्ग आएगा कटे हुए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। थर्ड नंबर जो पूछा है वो भी बिल्कुल आसान है, वो क्या करा है कि संगत जीवा द्वारा बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो वही वृत्त जीवा द्वारा, त्रिज्य द्वारा लघु वृत्तखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो वही होता है थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर का वर्ग साइन थीटा, यही होता है। क्या होगा प्यारे बच्चों, संगत जीवा द्वारा, संगत जीवा द्वारा बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल, बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो इसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर का वर्ग साइन थीटा, ठीक। तो दोनों में कॉमन क्या है प्यारे बच्चों, आर स्क्वायर कॉमन है। देखिए दोनों में क्या कॉमन है, देख लीजिए पहले फार्मूले में R square R square common है, तो आर स्क्वायर को बाहर करेंगे तो बचेगा थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई माइनस एक बटे दो साइन थीटा। आइए वैल्यू रख देते हैं, आर की वैल्यू कितनी प्यारे बच्चों, देखिए सवाल में इक्कीस गुणे इक्कीस दिया है। थीटा, थीटा का मान कितना है प्यारे बच्चों, साठ बटे तीन सौ साठ गुणे पाई का मान बाईस बटे सात माइनस एक बटे दो। अब एक बटे दो साइन थीटा, अब थीटा कितना है प्यारे बच्चों, साठ है, तो साइन साठ अंश हो गए, ठीक, ध्यान से देखना। अब, अब अगर आप ध्यान से देखिए तो इक्कीस इक्कीस का गुणा करेंगे तो चार सौ इकतालीस आएगा, साठ छक्के तीन सौ साठ हो जाएगा प्यारे बच्चों, उसके बाद अब क्या ग्यारह दूनी बाईस और तीन दूनी छह, तो ऊपर आ जाएगा ग्यारह और सात तिरिक इक्कीस, इतना आएगा माइनस एक बटे दो। साइन साठ अंश का मान होता है प्यारे बच्चों अंडर रूट तीन बटे दो, अंडर रूट तीन बटे दो, ठीक, ये रख दीजिए ना। अब क्या करेंगे, चार सौ इकतालीस यहाँ आएगा ग्यारह बटे इक्कीस माइनस अंडर रूट तीन का गुणा अंडर रूट तीन से करेंगे और दो दूनी कितना हो जाएगा, चार आ जाएगा प्यारे बच्चों। अब आप क्या करेंगे, चाहो तो आप इनको हल करो, ठीक, चाहो तो आप इनको हल करो, या तो आपका आंसर जो भी दिया हो आप वो तो हल कर देते हैं। चार सौ इकतालीस कैसे आप हल करोगे, इक्कीस में आप ग्यारह का डिवाइड कर दीजिए और वहां अंडर रूट तीन का मान रख के चार से क्या कर दीजिए, डिवाइड कर दीजिए प्यारे बच्चों। <clears throat> अब क्या करेंगे, इनका मल्टीप्लाई यहां करते हैं तो 441 गुणे ग्यारह बटे इक्कीस माइनस इनका गुणा यहां करते हैं तो 441 गुणे अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन का मान होता है प्यारे बच्चों एक दशमलव सात तीन दो बटे कितना हो जाएगा चार, इक्कीस इक्कीस हमें चार सौ इकतालीस, इक्कीस का गुणा ग्यारह कर देंगे तो दो सौ इकतीस माइनस आएगा। देखिए इनका गुणा इनसे करें या प्यारे बच्चों इनको इनसे क्या करें, डिवाइड करें, तो जब आप भाग देते हो प्यारे बच्चों तो भाग देने के बाद आता है एक सौ दस दशमलव दो पांच, इनको इनसे डिवाइड किए गुणे एक दशमलव सात तीन दो, जब गुणा कर देंगे तो ये दो सौ इकतीस माइनस इनका इनका मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ नब्बे दशमलव नौ पांच आएगा, एक सौ नब्बे दशमलव नौ पांच, और घटा देंगे प्यारे बच्चों तो घटाने के बाद लगभग लगभग आएगा चालीस दशमलव जीरो पांच सेमी स्क्वायर। इस प्रकार प्यारे बच्चों आप संगत जीवा द्वारा बने वृत्तखंड का क्षेत्रफल निकाल सकते थे। ये आपका रहा first second third, first second third. आप यहां पर भी आप आंसर छोड़ सकते थे, यहां पर भी लाकर आंसर छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं प्यारे बच्चों। तो आपका इस प्रकार छठा नंबर प्रश्न कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर सात की। तो ये जीवा केंद्र पे साठ अंश का कोण अंतरित करती है। कितने अंश का कोण अंतरित करती है प्यारे बच्चों, साठ अंश का। तो संगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। प्यारे बच्चों पहले ही सवाल के जैसा संगत लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड का क्या ज्ञात करना, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो लघु वृत्तखंड के लिए आपने अभी फार्मूला देखा था प्यारे बच्चों, और जो दीर्घ वृत्तखंड का दीर्घ वृत्तखंड का आता है वो वृत्त में से लघु वृत्तखंड को घटाने पर प्राप्त होता है। तो आइए बिल्कुल हम हल करते हैं प्यारे बच्चों। छठवां नंबर, त्रिज्या कितनी दी गई है, पंद्रह सेंटीमीटर। कितना दिया गया है प्यारे बच्चों, पंद्रह सेंटीमीटर त्रिज्या का कोई त्रिज्या वाला कोई वृत्त जीवा के केंद्र पर कितने अंश का कोण अंतरित करता है प्यारे बच्चों, साठ अंश का। कितने अंश का कोण अंतरित करता है, साठ अंश का। तो सबसे पहला पूछा है इसमें संगत लघु, क्या पूछा है, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल।
संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल और संगत लघु दीर्घ दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। क्या प्यारे बच्चों, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल। तो ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, हम दोनों प्रश्नों को बिल्कुल आसान भाषा में निकालेंगे। आपने पहला जो ये है, अभी आपने जस्ट दो सवाल इस पे लगाया है, तो चलिए सबसे पहला ज्ञात करते हैं। संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल, संगत लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है प्यारे बच्चों थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर माइनस एक बटे दो आर स्क्वायर साइन थीटा ना, तो साइन थीटा होता है प्यारे बच्चों। ध्यान से देखिए, तो आर स्क्वायर दोनों में कॉमन होता है, यहां से फिर बचता है थीटा बटे तीन सौ साठ, फिर कौन बचा प्यारे बच्चों यहाँ पर, पाई बचा माइनस एक बटे दो साइन थीटा बच गया। वैल्यू रखिए, आर का मान कितना है, पंद्रह गुणे पंद्रह है, ठीक, और थीटा, थीटा का मान कितना है प्यारे बच्चों, साठ बटे तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात रखते हैं, माइनस एक बटे दो साइन थीटा, थीटा के स्थान पे प्यारे बच्चों साइन साठ अंश, ठीक। ध्यान से देखिए, अब क्या करेंगे, ये कट जाएगा, ये छह आ जाएगा, ये तीन दूनी छह, ग्यारह दूनी बाईस आ जाएगा, ठीक ना। पंद्रह पंद्रह का गुणा कर देते हैं प्यारे बच्चों तो दो सौ पच्चीस आ जाएगा, और वहां ग्यारह सात त्रिक इक्कीस आ जाएगा, माइनस एक बटे दो साइन साठ अंश का मान होता है अंडर रूट तीन बटे दो, अंडर रूट तीन बटे दो होता है, ठीक। अब आप चाहो तो गुणा कर दीजिए इनका, तो इनका इनका गुणा कर दीजिए प्यारे बच्चों, तो इसे हम लिख सकते हैं दो सौ पच्चीस गुणे ग्यारह बटे इक्कीस माइनस इनका गुणा यहाँ लिख करें तो दो सौ पच्चीस गुणे अंडर रूट तीन और दो दूनी कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक। अब आप चाहो भाग दे दीजिए, चाहे आप इनको हल कर लीजिए। तो देखिए जैसे हमने क्या कहा, तीन से भाग देते हैं तो तीन सते इक्कीस, एक बचा, तीन पचे पंद्रह और तीन सते इक्कीस हो गए, ठीक। यहाँ पर हमने भाग दे दिया, आराम हो गए, कुछ आसान हो जाएंगे प्यारे बच्चों। अब आप देखिए इनका इनका मान अंडर रूट तीन का मान कितना होता है वो ध्यान से देखिए, तो अंडर रूट तीन का मान एक दशमलव सात तीन दो होता है प्यारे बच्चों। तो पचहत्तर गुणे ग्यारह बटे सात माइनस यहाँ दो सौ पच्चीस गुणे एक दशमलव सात तीन दो बटे कितना चार। अब हम क्या करते हैं, कैलकुलेटर की मदद से इनको क्या कर लेते हैं प्यारे बच्चों, हल करते हैं। तो हल करने के बाद पूरा टोटल आंसर आएगा आपका प्यारे बच्चों, कितना आएगा, छह सौ छियासी दशमलव जीरो छह दो पांच। इन दोनों को आप सॉल्व करोगे कितना आएगा प्यारे बच्चों, इन दोनों को आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व करने के बाद आपको मिलेगा छह सौ छियासी, कितना मिलेगा, छह सौ छियासी दशमलव जीरो छह दो पांच, ऐसा लगभग कुछ आया क्या, छह सौ छियासी कितना आया प्यारे बच्चों, नहीं, बीस दशमलव चार तीन सात पांच। कितना आया प्यारे बच्चों? बीस दशमलव चार तीन सात पांच, ये आपका आएगा आंसर इसका। इन दोनों को सॉल्व करने के बाद हल जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों, बिल्कुल हल कीजिएगा, कहीं भी किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको नहीं आएगी। ठीक, अब हम बात करते हैं इसके सेकंड नंबर का। किसका बात करते हैं प्यारे बच्चों? सेकंड नंबर, यानी दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल। किसका? दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल। तो दीर्घवृत्त खंड का जो क्षेत्रफल है वो आपका क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए। दीर्घवृत्त खंड का क्षेत्रफल होगा वृत्त का क्षेत्रफल। किसका क्षेत्रफल? वृत्त का क्षेत्रफल, और माइनस होगा ये बीस दशमलव चार तीन सात पांच ना। तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पांच आ जाएगा। अब पाई का मान प्यारे बच्चों बाईस बटे सात, आर का मान, आर का मान कितना प्यारे बच्चों पंद्रह गुणे पंद्रह आ जाएगा, माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पांच। इनका गुणा करेंगे तो बाईस, इनका गुणा करेंगे तो दो सौ पच्चीस बटे सात माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पांच। अब इनको हल गुणा करके भाग दे देते हैं प्यारे बच्चों। अब जब आप इनको गुणा करेंगे और गुणा करके भाग देंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो कुछ इस प्रकार आ जाएगा प्यारे बच्चों। क्या आएगा ध्यान से देखिए। तो आप सब इनका गुणा करेंगे, एक मिनट हम गुणा कर देते हैं आपका, तो क्या आ रहा है कैंसिल, बाईस गुणे दो दो पांच, तो चार हजार नौ सौ पचास आएगा। कितना आ जाएगा? चार हजार नौ सौ पचास बटे सात, तो भाग कर देते हैं सात से, तो प्यारे बच्चों माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पांच, सात से इनको डिवाइड करेंगे तो सात सौ सात आएगा। कितना आएगा प्यारे बच्चों? सात सौ सात दशमलव एक चार दो आठ और माइनस बीस दशमलव चार तीन सात पांच, माइनस कर देते हैं, बस आपका आंसर आ जाएगा सात सौ सात दशमलव एक चार दो आठ माइनस करोगे कितना आ जाएगा बीस दशमलव चार तीन सात पांच, घटाने पे आएगा छह सौ छियासी दशमलव सात जीरो, ठीक सेमी वर्ग। ये रहा प्यारे बच्चों आपका सात छठवें नंबर का पहला और सेकंड नंबर। प्यारे बच्चों सेम फार्मूला वही है, केवल आपको कैलकुलेशन करना है बस, ठीक। तो इस प्रकार आपका छठा प्रश्न क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा प्यारे बच्चों, और जो बचे हुए सवाल हैं अब वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल आज की क्लास में केवल एक नंबर से लेकर छह नंबर तक की बात करेंगे प्यारे बच्चों। उम्मीद है कि आज की सवाल में आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई डाउट नहीं रह गया होगा, परंतु जो बचे हुए सवाल हैं वो एग्जाम के दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, इसीलिए हम लोग उसको अलग कर दे रहे हैं और आपको वहां से एक अलग वीडियो प्रोवाइड कराया जाएगा, एकदम विस्तार से पढ़ाया जाएगा प्यारे बच्चों वो, वो सभी सवाल। तो उम्मीद करते होंगे कि आज की क्लास में कहीं भी किसी भी प्रकार की डाउट नहीं रह गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बचे हुए सवालों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thank you all dear student.